स्वागत करता हूं दोस्तों, मैं hitesh gupta आप सबका आपके अपने चैनल Marketing Fundas पे। दोस्तों आज फेसबुक सीरीज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेसबुक एड अकाउंट के स्ट्रक्चर के ओवरव्यू। Because अगर आप एक बिगनर हैं, आप फेसबुक पे एड चलाना चाहते हैं और पहली बार इसको यूज कर रहे हैं, तो अगर आपको इसके एड अकाउंट स्ट्रक्चर के बारे में इंफॉर्मेशन होगी, पता होगा, तो आपको आगे चल के एड चलाने में थोड़ा आसानी होगी। तो इसलिए एक ब्रीफ ओवरव्यू जानना जरूरी है फेसबुक एड स्ट्रक्चर के बारे में। तो पूरा देखिएगा, अच्छे से समझिएगा ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस में दिक्कत ना आए। दोस्तों इसके साथ साथ अगर आप कंप्लीट डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हो, वो भी बिना पैसा लगाए, तो हमारे चैनल के थ्रू सीख सकते हो। Because channel पे ऑलरेडी 750 से ज्यादा वीडियोस हैं विद लेटेस्ट कंटेंट, और इस साल 1000 वीडियोस 30-35 नई सीरीज हम आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं। तो दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें ताकि आप कुछ भी मिस ना करें और अपने फ्रेंड्स को भी इसके बारे में बताइएगा। तो चलते हैं और सीखते हैं।
डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज के लिए या कंसल्टेंसी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हो, हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पे जा सकते हो, या दिल्ली में अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग कोचिंग लेनी है, ट्रेनिंग लेनी है मेरे से, तो आप संपर्क कर सकते हो।
तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में फेसबुक एड अकाउंट का कंप्लीट ओवरव्यू देंगे। Because अब हम एड बनाने की शुरुआत करने जा रहे हैं, तो एक बार स्टार्टिंग में आपको एक ओवरव्यू देना चाहते हैं ताकि आप अगर पहली बार फेसबुक एड्स बना रहे हो तो आपको एक आइडिया रहे और आपको स्ट्रक्चर के बारे में नॉलेज हो। तो दोस्तों बिजनेस सूट में आके एड मैनेजर पे क्लिक कीजिए। एड मैनेजर पे क्लिक करने के बाद आप एड मैनेजर अकाउंट में आओगे और यहाँ पर आप अपने एड अकाउंट के अंदर आ जाओगे। तो यहाँ पर हम अपना एक एड अकाउंट ओपन कर लेते हैं जिसमें हम आपको शो करेंगे। तो हमने अपना एड अकाउंट सेलेक्ट कर लिया है MFS के नाम से। ये बिल्कुल फ्रेश एड अकाउंट बनाया ताकि हम आपको फ्रेश तरीके से पिक्सल्स और सारी चीजें आगे चल के एड्स वगैरह बनाना सिखाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जब ये एड अकाउंट है, एड अकाउंट का डैशबोर्ड है। अब एड अकाउंट में दोस्तों मेजरली तीन चीज होती हैं, campaigns, ad sets and ads. अब कैंपेन के अंदर ये जो डैशबोर्ड है, जब आपके एड्स चलते हैं तो बहुत सारे यहाँ पर आपको डाटा डिस्प्ले होते हैं, ठीक है। तो वो एड्स का सारा डाटा होता है कि एड्स की बिड, बजट और उसका जो रिजल्ट आ रहे हैं वो सब आप यहाँ देख सकते हो डैशबोर्ड पर।
तो दोस्तों स्ट्रक्चर में यहाँ पर क्रिएट एड पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास मल्टीपल कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स आ जाते हैं। इनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और कोई भी आपका जो कैंपेन है उसको आप सेलेक्ट कर लो, जो भी कैंपेन आप चलाना चाहते हो उसको ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लो। सेलेक्ट करने के बाद जब आप आगे बढ़ते हो, कंटिन्यू करते हो, तो आप फर्दर नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आते हो जो है आपका एड सेट। तो ये देखिए हम इस समय एड सेट के ऊपर हैं। और एड सेट क्या है कि जहां पर आप अपने एड्स की, अभी आप न्यू ब्रांड अवेयरनेस की कैंपेन्स का ऑप्शन आ रहा है, इसके बाद हम इस स्टेप के ऊपर आएंगे। तो अभी क्योंकि हमने ऑब्जेक्टिव डिसाइड करा है तो ये यहाँ पर शो कर रहा है कैंपेन का नाम। कैंपेन का नाम जरूर आप अपने हिसाब से चेंज कर लीजिएगा ताकि आपको याद रहे कि आपने किस कैंपेन, किस पर्टिकुलर प्रोडक्ट सर्विस के लिए चलाया है। स्पेशल आपको कोई कैटेगरी यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, because आपकी कोई स्पेसिफिक इससे रिलेटेड कोई अगर कैटेगरी हो तो ही आप कीजिएगा, वरना मत कीजिएगा। Buying campaign details, buying type, ठीक है, यहाँ पर आपको कैंपेन डिटेल्स वगैरह कुछ बेसिक डिटेल्स, कैंपेन ऑब्जेक्टिव पहले डिसाइड कर चुके हो, तो यहाँ भी आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। A/B testing होती है कि अगर आप अपने कैंपेन को, सेम कैंपेन को मल्टीपल आप अलग अलग क्रिएटिव या कंटेंट के संग रन करना चाहते हो या ऑडियंस के संग, तो आप मल्टीपल कैंपेन्स बना के टेस्ट कर सकते हो ताकि आपको पता लग पाए किस तरीके के ऐड आपके ज़्यादा परफॉर्म कर रहे हैं, तो आगे फर्दर आप उसी तरीके के कैंपेन्स बना पाओ। तो ये सब एड्स भी हम आपको बनाना सिखाएंगे, A/B testing कैसे करते हैं। अब दोस्तों हम आते हैं कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन, हमेशा ऑन कर लीजिएगा। तो ये तो हो गया क्या कहते हैं आपका, जब हमने एड्स का स्टार्ट करा कैंपेन का। अब जब हम नेक्स्ट करेंगे तो नेक्स्ट करने के बाद आप आओगे अपने एड सेट के ऊपर। तो एड सेट क्या है, एड्स की सारी सेटिंग्स, मतलब एड की सेटिंग्स, ठीक है, एड के नाम, ये सारी डिटेल्स वगैरह, बजट वजट सब हम जब एड बनाना सिखाएंगे तब आपको सिखाएंगे सारा का सारा। और जैसे जैसे हम सेट करेंगे हमारी डिटेल्स वगैरह सारा एस्टिमेटेड हम यहाँ पर देख सकते हैं, रिव्यू कर सकते हैं, और बहुत सारी चीजें जो हम आपको सिखाएंगे एड्स में। और जब आप ये सब फिल कर लोगे तो उसके बाद आप नेक्स्ट करते हो तो आप ऐड के ऑप्शन में आ जाते हो, जहाँ पर आप ऐड फाइनली क्रिएट करते हो, जहाँ पर अपने क्रिएटिव्स, हेडलाइंस, अपने सारे के सारे इमेज है, वीडियो है, ब्राउजर है, कौन सा आपको ऐड चलाना है उसकी इमेज, सब चीज़ें डाटा डालते हो, कैप्शंस वगैरह डालते हो, पिक्सल्स लगाते हो, सब चीज़ें अब हम आपको आगे आने वाले वीडियोस में सिखाएंगे। अब इसको जैसे ही जब आप सब कर लोगे, ऐड को पब्लिश करोगे तो वो ऐड फिर पब्लिश हो जाता है। तो इस तरीके से आपका जो एड अकाउंट है वो काम करता है, ये सारी चीजें उसके अंदर होती हैं और इन डेप्थ आगे हम सीखेंगे इसको अच्छे से। तो उम्मीद करता हूँ आपको एड अकाउंट का ओवरव्यू समझ में आया होगा। Thank you दोस्तों।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव लगी होगी और यूजफुल लगी होगी। दोस्तों अगर आप डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज हमारी एजेंसी से लेना चाहते हैं या आप हमसे कोचिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पर जा सकते हो, हमें कांटेक्ट कर सकते हो या आप हमें कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। दोस्तों आपसे बेइंतहा प्यार हमें मिल रहा है। अगर आपको चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं because वहां पर भी अब हम रेगुलर अपडेट्स देना स्टार्ट कर चुके हैं ताकि आप अपडेटेड रहें। तो दोस्तों इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखिएगा और हम आपके लिए लेटेस्ट कंटेंट लाते रहेंगे रेगुलर बेसिस पे। तो उम्मीद करता हूं आप लोग हमारे चैनल को शेयर करेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे। Thank you for watching Marketing Fundas.